हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल शिव कोचिंग क्लासेस पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ chemistry NCERT में chapter-1 में हम आज देखेंगे कम से कम 30 से 35 objective question. तो इनमें से जो भी objective question मैं आज बताने वाला हूं सभी के सभी कहीं ना कहीं विगत वर्षों में पूछे गए हैं। उन्हीं क्वेश्चन को मैंने ऐड किया है और आप लोग अच्छे से इनको तैयार कर लेना, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। और इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन पे रहेगा, आप लोग उसको भी देख लीजिएगा ताकि आपसे इस चैप्टर का कोई भी ऑब्जेक्टिव छूट ना पाए। यदि आप 50 से 60 ऑब्जेक्टिव तैयार कर लेते हैं तो काफी है, ठीक है। वहां से क्वेश्चन आसानी से आपको है ना पेपर में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि ठोस क्रिस्टल जालक में एक धनायन अपने स्थान से हटकर अंतराकाशी स्थान पर उपस्थित हो जाता है तो उस त्रुटि को क्या कहते हैं? तो उस त्रुटि को कहते हैं फ्रैंकल दोष। देखिए, शॉटकी दोष में क्या होता है कि शॉटकी दोष में जो क्रिस्टल तंत्र का जो धनायन है वो निकलकर क्रिस्टल तंत्र से बाहर हो जाता है, ठीक है। लेकिन जब कोई धनायन या ऋणायन अपने अंतराकाशी स्थान पर ही जमा हो जाता है तो उसे हम कहते हैं फ्रैंकल दोष। क्लियर? तो त्रुटि अर्थात फ्रैंकल त्रुटि या दोष भी आप कह सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, पिघली अव-, पिघली अवस्था में NaCl के विद्युत सुचालक होने का कारण क्या है? तो स्वतंत्र आयन। स्वतंत्र आयन जब हो जाते हैं तो जो आयन है गति करने लगते हैं और आयनों की गतिशीलता के कारण ही विद्युत का चालन होता है। तो किस कारण से पिघली अवस्था में NaCl में विद्युत का चालन होता है? तो इसका सही आंसर है स्वतंत्र आयन। चलिए अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस त्रुटि पर क्रिस्टल का घनत्व तो कम हो जाता है? तो शॉटकी दोष पर। हमने इसके पिछले वीडियो में बताया था कि शॉटकी दोष में जो घनत्व होता है कम हो जाता है, क्योंकि जो क्रिस्टल तंत्र से जालक या आयन जो होते हैं, जालक बिंदु से जो आयन है वो निकलकर बाहर चले जाते हैं। तो जब आयन की कमी होती है तो घनत्व में भी क्या होती है, कमी आती है। लेकिन जो फ्रैंकल दोष होता है स्टूडेंट, तो फ्रैंकल दोष में किसी भी प्रकार के, अ, घनत्व में कोई परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि जो आयन या आपके पास जालक, अ, जो रचक अवयव होते हैं वो अपने जालक बिंदु से उठ करके निकल करके अपने कहीं ना कहीं अंतराकाशी स्थान पर ही फंस जाते हैं, मतलब क्रिस्टल तंत्र के अंदर ही रहते हैं, इसलिए फ्रैंकल दोष में घनत्व का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। चलिए इसको देखें, बहुत बड़ा फैक्ट है ये। देखिए, कुल क्रिस्टल तंत्र के प्रकार, आप लोग हमेशा कंफ्यूज हो गए इसमें। त्रिविम जालक की संख्या 14 है, लेकिन क्रिस्टल तंत्र के जो प्रकार हैं वो 7 प्रकार के होते हैं।
तो इस क्वेश्चन में कभी आप कंफ्यूज मत होना, दो में एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, क्योंकि कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन अधिकांशतः पूछे जाते हैं। तो कुल क्रिस्टल तंत्र यदि पूछे, क्रिस्टल तंत्र, ठीक है ना, तो आप पढ़ बताओगे सात, टोटल कितने? सात। यदि कुल त्रिविम जालक पूछा जाता है तो आप बताओ कितना? चौदह बताओगे। क्लियर? चलिए अगला देखें, सर्वप्रथम परमाणु की अवधारणा किसने दी? तो कणाद ने दी। किसने दी? तो कण कण में, है ना, जैसे कण कण से बना है कोई परमाणु, समझिए, तो सर्वप्रथम परमाणु की अवधारणा कणाद ने दी। ऐसे आप थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा, इलेवेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा। किसी क्रिस्टल में उपस्थित धनायन तथा ऋणायन की त्रिज्याओं के अनुपात को क्या कहते हैं? त्रिज्या अनुपात कहते हैं। क्या कहते हैं स्टूडेंट? तो त्रिज्या अनुपात कहते हैं। क्लियर? चलिए अगला देखें, कुल चौदह प्रकार के विभिन्न एकक सेलों, एक, एकक सेलें होती हैं, जिसे क्या कहते हैं? ब्रेविस जालक या त्रिविम जालक। अभी हमने बताया था त्रिविम जालक कुल कितने प्रकार? चौदह प्रकार। तो यहाँ पर जो एकक सेलों की संख्या चौदह है, तो वो ग्रुप में क्या कहलाते हैं? तो त्रिविम जालक कहलाते हैं, ब्रेविस जालक कहलाते हैं। क्लियर? चलिए अगला देखें, Z N S zinc sulphide और यहाँ पर सिल्वर क्लोराइड क्रिस्टल में किस प्रकार का दोष पाया जाता है? तो फ्रैंकल दोष पाया जाता है। फ्रैंकल दोष, साटकी दोष के एग्जाम्पल में और कुछ बता दूंगा आपको। धात्विक ठोसों की चालकता किस कारण से होती है? तो आप लोगों को पता होगा कि इलेक्ट्रॉन बहने से धारा का प्रवाह होता है। तो जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, धातु में जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, उन्हीं मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण जो विद्युत का चालन उस पे सुगमता पूर्वक होता है। क्लियर? चलिए आगे देखें, ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता में क्या प्रभाव पड़ता है? अर्धचालकों की चालकता में ताप बढ़ाने पर जो चालकता होती है क्या हो जाती है? वृद्धि हो जाती है। क्लियर? ध्यान रखिएगा। जबकि जो धात्विक पदार्थ होते हैं, धात्विक चालकता होती है, उनमें जो ताप बढ़ा दें तो उनमें थोड़ी सी कमी आती है, याद रखिएगा। क्लियर? लेकिन अर्धचालक की चालकता में क्या होती है? वृद्धि होती है। अगला देखें, किसी इकाई सेल के लिए जो आर का मान है, है ना, यहां पर जो त्रिज्या है ए अपान रूट एट है ना, अंडर रूट एट है, ठीक है ना, आठ हो तो वह किस प्रकार का इकाई सेल होगा? फेस सेंटर्ड है ना क्यूबिक सेल या फेस क्यूबिक सेल, ऐसा भी कह सकते हैं। तो एफ सी सी यानी फलक है ना केंद्रित घनी सेल होता है, ठीक है ना। तो इसका यदि मैं कहूं एफ सी सी का पूरा नाम आपसे कहूं तो इसका आप दे सकते हैं face centred cubic unit cell, face centred cubic unit cell, FCC का पूरा नाम है। तो इसका यदि त्रिज्या पूछा जाता है तो त्रिज्या भी याद कर लीजिए ए अपान रूट एट, या इसको हम लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं ए अपान टू रूट टू, ठीक है ना, ऐसा भी हम लिख सकते हैं। क्लियर? चलिए आगे देखिए, बिंदु दोष किस प्रकार के ठोसों में पाया जाता है? तो आयनिक ठोस में बिंदु दोष पाया जाता है। अब कुछ ऐसे हमने कुछ लिखा है कि जिनको आपको सबको याद करना है कि जैसे आयनिक ठोस के सीधा एग्जाम्पल पूछ दिया जाता है, तो ऐसे कुछ प्रमुख एग्जाम्पल जैसे सोडियम क्लोराइड है, सीजियम क्लोराइड है, Z N C L two. अब क्वेश्चन यहीं से पूछा जाएगा। अब इससे देखिए, ये जो आपके चार ठोस है ना, आणविक ठोस है, बर्फ ठोस, अमोनिया, ओ टू, सी ओ है, है ना, यहाँ पर सहसंयोजी ठोस, हीरा, ग्रेफाइट, सिलिका, धात्विक ठोस, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ऐसा। तो यहाँ पर जो ये आपको दिख रहे हैं ना चार प्रकार के ठोस, इससे कम से कम आप 20 क्वेश्चन बना सकते हो। ध्यान दीजिएगा, तो इससे आप भिन्न भिन्न प्रकार के क्वेश्चन बना सकते हो। तो मैंने क्वेश्चन नहीं बनाए हैं, डायरेक्ट मैंने आपसे कहा कि आप लोग बस इसे याद कर लो। क्वेश्चन किसी प्रकार आ जाए, जैसे आ जाता कि ठोस अमोनिया किस प्रकार के ठोस का उदाहरण है, किस प्रकार के ठोस का एग्जाम्पल है, तो आप बताते आणविक ठोस। आ जाता हीरा किस प्रकार का ठोस है, तो सहसंयोजी ठोस है, है ना। NaCl किस प्रकार का ठोस है, तो आयनिक ठोस है। आ जाता धात्विक ठोस के दो उदाहरण बताओ, दो एग्जाम्पल बताओ, तो आप आसानी से बता सकते थे आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर, ठीक है ना। तो ये चीजें क्लियर है कि आयनिक ठोस जो प्रमुख है तो कम से कम तीन याद कर लो। जो भी मैंने इसमें लिखा है वो महत्वपूर्ण है, यही क्वेश्चन, यही से क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए आगे देखते हैं, सरल घनी एकक सेल, काय केंद्रित घनी एकक सेल, फलक केंद्रित घनी एकक सेल। अब मैंने एफसीसी का पूरा नाम बताया था, बनना चाहिए आपसे, face centred cubic unit cell, body centred है ना, और यहाँ पर क्यूबिक यूनिट सेल, ठीक है। और यहाँ पर यदि बात करूँ सरल घनी तो यहाँ पर हो जाएगा सिंपल, ठीक है ना, सरल तो simple, cubic centred cubic unit cell. तो इनमें जो कणों की संख्या होती है उसकी हम गणना भी कर सकते हैं, लेकिन अब आपको याद करना है, बस याद कर लेना है कि कितने होते हैं। तो इनमें होता है एक, दो और इस पे होता है चार, यहाँ पर गलत लिखा हुआ चार होते हैं, ठीक है ना। तो फलक केंद्रित घनी एकक सेल में कणों की जो संख्या होती है चार होती है। बिल्कुल आप लोग इसको याद ही कर लो, याद ही कर लो, ठीक है ना। याद रखिएगा कि जो टोटल योग होता है, है ना, कणों की संख्या टोटल, ठीक है, तो टोटल होता है तो इसका एक होता है और बीसीसी का दो होता है, एफसीसी का चार होता है। कभी-कभी पूछ भी दिया जाता है, इंग्लिश से दे देता है कि एससीसी में कणों की संख्या एक है ना, या बीसीसी में कितना होता है, एफसीसी में कितना होता है। अब आपको शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष के कुछ प्रमुख एग्जाम्पल याद कर लेना है, है ना। NaCl, KCl, CSCl, KBr, ये शॉटकी दोष के एग्जाम्पल हैं। Sodium chloride, potassium chloride, caesium chloride और यहाँ पर पोटेशियम ब्रोमाइड है।
फ्रैंकल दोष के example zinc sulphide, silver chloride, silver bromide, silver iodide. अब यहाँ पर एक चीज सबसे बड़ा फैक्ट याद करने लायक है, एजीबीआर। एजीबीआर में शॉटकी और फ्रैंकल दोनों प्रकार का दोष पाया जाता है। आपको इस फैक्ट को अच्छे से तैयार कर लेना है। क्यों? क्योंकि जो एजीबीआर है वो कॉमन है और ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा किस, ऐसा कौन सा यौगिक है या किस यौगिक में शॉटकी और फ्रैंकल दोनों प्रकार के दोष पाए जाते हैं। चार ऑप्शन दे देगा या एक वाक्य में उत्तर में आ जाएगा कि निम्न में से कौन से यौगिक में शॉटकी और फ्रैंकल दोष पाया जाता है। तो आप लोग एजीबीआर याद कर लो मेरे भाइयों, ठीक है। चलिए अब और आपको आज का जो लास्ट चीज है आपके लिए, देखिए मैंने टोटल लिखा है लगभग 30 से 35, इससे आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना सकते हैं जितने मैं आपको आज करा रहा हूं। तो यहां पर S C, F C C और बी सी सी। एस का मतलब मैंने बता दिया सिंपल फेस और ये बॉडी, इनकी जो परमाणविक त्रिज्या होती है वो कितनी होती है, तो A upon two, A upon two root two, इसको हम A upon two root two को लिख सकते हैं ए अपान रूट एट, जो अभी एक आपने देखा था पिछले क्वेश्चन पर। और ये BCC body centred cubic unit cell, तो root three by four A, ये परमाणविक त्रिज्या है, ठीक है ना, परमाणविक त्रिज्या है, ध्यान रखिएगा इन चीजों को। और मैंने आपको त्रिविम एकक सेल के बारे में पढ़ाया था, उस वीडियो में मैंने बताया था मूल क्रिस्टल तंत्र टोटल कितने होते हैं, सात, और जो एकक सेल होते हैं, है ना, त्रिविम जालक जो होते हैं वो चौदह प्रकार के होते हैं। अभी मैंने बताया इसमें अंतरफलकीय कोण और आपेक्षिक अक्षीय दूरियां, उसको आप लोग जरूर तैयार कर लेना, और उसका एक अलग से वीडियो ही है, ठीक है ना। प्राथमिक घनी, काय केंद्रित घनी, फलक केंद्रित घनी, और चतुष्कोणी भी है, समचतुर्भुजी है, षटकोणी है, त्रिकोणीय है, त्रिंताच, एकांताच, है ना। तो इन सभी का आप लोगों को तैयारी कर लेना है, ठीक है स्टूडेंट। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा, और डिस्क्रिप्शन पे लिंक है व्हाट्सएप ग्रुप का, जुड़ लेना मेरे भाइयों, सबको आपको हेल्प होगा। और साथ में इसका पिछला जो वीडियो था objective question का, वो भी मैं लिंक दे दूंगा, तो आप लोग जरूर से देख लेना। तो चलते हैं स्टूडेंट, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।